नमस्कार, हिंदी लर्निंग चैनल में आपका स्वागत है। आज आशिमा महाजन आपकी अध्यापिका लेकर आई है class eight Sanskrit Nikita book chapter nine. Chapter nine का नाम है सुवचनानि। तो आज हम पढ़ाने जा रहे हैं अच्छे अच्छे वचन, सुभाषित वचन, क्योंकि संसार में मानव के दो ही सत्पुरुषार्थ साथी हैं। कौन कौन से? सत्संगति, एक अच्छी संगति और एक अच्छे वचन। तो आज अच्छे वचनों को हम पढ़ने जा रहे हैं। ध्यान से वर्ड टू वर्ड एक्सप्लेनेशन सुनिएगा, उसके बाद बुक एक्सरसाइज तो आपको मिल ही जाएगी। आपकी बुक में जैसे कि लिखा हुआ है कि संसार में मानव के दो ही सत्पुरुषार्थ साथी हैं, सत्संगति और सुभाषित वचन। जीवन की लावण्यमयी खुशी के लिए, जानी यानी कि जीवन को लवली बनाने के लिए सुभाषित वचन अमृत के समान होते हैं। ये ऐसे सहायक हैं जो जीवन को हमेशा सत प्रेरित करते हैं। चलिए, पहला है सुखमा पतितम सेव्यम दुखमा पलितम तथा चक्रवत परिवर्तनते दुखानी सुखानी च। पहले ध्यान से सुन लीजिए, सुखमा पतितम का मतलब सुख के आने पर, सेव्यम का मतलब अपनाना चाहिए, झेलना चाहिए, शुड एक्सेप्ट। दुखम पालितम, दुखम पालितम दुख के टाइम पर, तथा मतलब जैसे, ठीक है, चक्रवत मतलब पहिया, पहिए के समान, परिवर्तनते मतलब बदलते हैं, दुखानी सुखानी चाहिए यानी कि दुख और सुख। तो सुन लीजिए, सुखमा पतितम सुख के आने पर उसे अपनाना चाहिए, दुखमा पालितम तथा, परंतु दुख को भी नहीं कहता भूलना चाहिए, ठीक है। चक्रवत परिवर्तनते सुख और दुख, दुखानी सुखानी च, सुख और दुख चक्रवत पहिए के समान आते जाते बदलते रहते हैं, यानी कि सुख के आने पर उसे अपनाना चाहिए और परंतु दुख को भी नहीं भूलना चाहिए। सुख और दुख दोनों आते जाते रहते हैं, दोनों बदलते रहते हैं, किसके समान? चक्रवत पहिए के समान। परिवर्तनते मतलब बदलते रहते हैं, घूमते रहते हैं। ओके, क्लियर टू एवरीवन। चलिए नेक्स्ट है परिवर्तिनी संसारे मृतः को वा ना जायते। परिवर्तनी संसारे, परिवर्तनशील संसार में मृतः को वा ना जायते, वा मतलब अथवा, ना जायते मतलब नहीं पैदा होता, वो तो लाइन के अकॉर्डिंग आएगा जो भी आएगा। स जातो जेन जातेन याति वंशम समुन्नतम। तो कह रहा है परिवर्तनी संसारे, परिवर्तनशील संसार में को, कौन, मृतः वा ना जायते, कौन जन्म नहीं लेता अथवा कौन नहीं मरता। स जातो जेन जातेन याति वंशम समुन्नतम, उसका, स जातो जेन कहता है उसका जन्म लेना क्या है, समुन्नतम, समुन्नतम पूर्ण उत्थान करने वाला, तरक्की वाला, तो उसका जन्म लेना सार्थक होता है जिसके जन्म लेने से उसके कुल एवं वंश की क्या होती है, उन्नति होती है। तो परिवर्तनशील संसार में कौन जन्म नहीं लेता अथवा कौन नहीं मरता, लेकिन उसका जन्म लेना सार्थक होता है जिसके जन्म लेने से उसके कुल एवं वंश की उन्नति होती है। अलसस्य कुतो विद्या, आलसी व्यक्ति को विद्या कहाँ, कुतो मतलब कहाँ, अविद्यस्य कुतो धनम, और विद्याहीन को धन कहाँ, यानी कि अनपढ़ के पास धन कहाँ। अधनस्य कुतो मित्रम, और बिना धन के मित्र कहाँ, अमित्रस्य कुतो सुखम, और मित्र के बिना सुख कहाँ। तो ये हो गया हमारा नेक्स्ट पैराग्राफ। आगे है मनस्य नेत वच्यस्नेत कर्मनेत दुरात्मनाम, मनस्येकम वचसेकम कर्मनेकम महात्मा नाम। बहुत ही प्यारा श्लोक है, ध्यान से सुनिए। मनस्य नेत, पहले तो इसका मतलब समझ लीजिए, मन में और कुछ, something else in the mind, वचस्यंत something else in the speech, यानी कि वचन में और कुछ, कर्म ने अनद यानी कि something else in the action, कार्य में और कुछ, दुरात्मनाम यानी कि दुर्जनों का, और महात्मा नाम यानी कि महान व्यक्तियों का। तो कह रहा है मनस्यनेत वचस्यंत कर्मने दुरात्मनाम, कि दुर्जनों के मन में, मनस्यनेत दुर्जनों के मन में कुछ और, वचन में कुछ और, और कर्म में कुछ और होता है। परंतु मनस्येकम वचस्येकम कर्मनेकम महात्मा नाम, लेकिन महान व्यक्ति मन वचन और कर्म से समान होते हैं, एक जैसे। एकम, एकम वर्ड लिखा है ना, मनस्येकम वचसेकम कर्मनेकम, तो महान व्यक्ति जो है मन से वचन से कर्म से समान होते हैं। नेक्स्ट पैराग्राफ, यस्य नास्ति स्वयं प्रज्ञा शास्त्रम तस्य करोति किम करिष्यति लोचनाभ्याम विहीनस्य दर्पण किम करिष्यति। बहुत ही इजी श्लोक है। यस्य नास्ति स्वयं प्रज्ञा, जिसके पास स्वयं खुद की विवेक नहीं है, खुद का विवेक नहीं होता जिसके पास, शास्त्रम तस्य करोति किम करिष्यति, शास्त्रों का पालन वो किस प्रकार करेगा, या उसका शास्त्र उसका किस प्रकार, वो शास्त्रों का किस प्रकार अध्ययन करेगा, वह शास्त्रों का पालन किस प्रकार करेगा। लोचनाभ्याम, आंखों से रहित व्यक्ति, विहीनस्य, जिस जैसे कि जिस प्रकार आंखों से रहित व्यक्ति दर्पण का क्या करेगा, यानी कि नेत्रहीन के लिए दर्पण का तो कोई इंपॉर्टेंस नहीं रह जाती, कोई महत्व नहीं रह जाता। उसी तरह कहता है जिसके पास खुद की बुद्धि नहीं है ना, खुद का विवेक नहीं होता, वो शास्त्रों का पालन किस प्रकार करेगा। नेक्स्ट, अतिलोभो न कर्तव्यो लब्धम नैव परित्यजेत अतिलोभाभी सर्वस्य नाशय भवति निश्चितम। अतिलोभो यानी कि बहुत ज्यादा लालच, अधिक लोभ ना कर्तव्य नहीं करना चाहिए। लब्धम नैव परित्यजेत, जो मिल जाए उसे परित्यजित नहीं छोड़ना चाहिए।
अति लोभाभी, अत्यधिक लोभ से सर्वस्य नाशः भवति निश्चितम, निश्चित रूप से नाश होता है। ज्यादा लालच करेंगे किसी चीज का तो निश्चित रूप से नाशवान सिद्ध होता है वो। नेक्स्ट पैराग्राफ, विदेशेषु धनम विद्या व्यसनेषु धनम मति परलोके धनम धर्म शीलम सर्वत्र मैं वैधान धनम। कहते हैं परदेश में विद्या यानी कि विदेशों में धन, परदेश में विद्या और संकट में बुद्धि रूपी धन, व्यसनेषु संकट में, इन ट्रिबुलेशंस दुख के क्षणों में, विदेशों में, परदेश में विद्या रूपी धन और व्यसनेषु धनम मति संकट में बुद्धि रूपी धन काम आता है। परलोके, परलोक में धन धर्म, परलोक में धर्म और शीलम धनम यानी कि शील रूपी अच्छे आचरण रूपी धन सभी जगह क्या आता है, काम आता है। अगर आपका आचरण सही होगा तो बाहर जाके गुड नेचर होगी, अच्छा स्वभाव होगा तो विदेशों में उसकी भी पूजा की जाएगी। ठीक है, तो क्लियर हो गया आपको कि विदेशों में, परदेश में विद्या रूपी धन और संकट में बुद्धि रूपी धन काम आता है, परलोक में धर्म और शील रूपी धन सभी जगह काम आता है। ठीक है, पुस्तक पुस्तक स्था तू या विद्या पर हस्तगतम धनम कार्यकाले समुत्पन्ने ना सा विद्या ना तद धनम। पुस्तक था केवल पुस्तक में लिखी हुई विद्या एवं पर हस्तगतम दूसरों के हाथ में गया हुआ धन, कार्यकाले समुत्पन्ने ना सा विद्या ना तद धनम, किसी काम का नहीं है, क्योंकि समय आने पर ना तो वह विद्या काम आती है ना ही वह धन काम आता है। तो केवल पुस्तक में लिखी हुई विद्या एवं दूसरे के हाथ में गया हुआ धन किसी काम का नहीं, क्योंकि समय आने पर ना तो वह विद्या काम आती है और ना ही वह धन काम आता है। तो ये सारे पैराग्राफ्स जो हैं इसमें अच्छे अच्छे वचन हमें बताए गए। पहले में बताया कि सुख के आने पे हमें अपनाना चाहिए और दुख को भी कभी नहीं भूलना चाहिए, क्योंकि सुख और दुख दोनों पहिए के समान है, घूमते रहते हैं। फिर बताया हमें कि परिवर्तनशील संसार में कौन जन्म नहीं लेता, कौन नहीं मरता, उसका जन्म लेना सार्थक है, जिसके जन्म लेने से पूरे वंश की उन्नति हो जाती है। फिर बताया आलसी व्यक्ति के लिए ज्ञान कहाँ है, अनपढ़ के पास धन कहाँ है और निर्धन का मित्र कौन होता है और मित्र के बिना कोई सुख नहीं मिलता है। उसके बाद बताया दुर्जनों के मन में कुछ और होता है, जो बुरे लोग होते हैं, वचनों में कुछ और होता है, कर्म में कुछ और होता है, लेकिन जो महान व्यक्ति होते हैं ना, उनका मन वचन कर्म सब एक सा होता है। फिर आपको बताया जिसके पास खुद की बुद्धि नहीं है वो शास्त्रों का पालन क्या करेगा। जैसे कि आंखों से रहित इंसान जो होता है उसके लिए दर्पण के कोई महत्व नहीं रह जाता। फिर आपको बताया अधिक लालच नहीं करना चाहिए हमें किसी भी चीज़ के लिए, जो मिल जाए उसे छोड़ना नहीं चाहिए, और ज़्यादा लालच से क्या हो जाता है, निश्चित रूप से नाश होता है। फिर बताया विदेशों में गई हुई विद्या संकट में बुद्धि रूपी धन काम आता है, लेकिन परलोक में धर्म और शील रूपी धन सभी जगह काम आता है। फिर केवल पुस्तक में लिखी गई विद्या ही काम नहीं आती है, दूसरे के हाथ में गया हुआ धन किसी काम का नहीं है, लेकिन समय आने पर अगर वही विद्या काम आ जाए, वही धन काम आ जाए, तो वो सबसे बेटर है। तो ये सारे अच्छे अच्छे वचन आज अपने बच्चों को हमने सिखाए हैं। ये आपके सामने शब्दार्थ हैं, बुक नहीं है तो आप यहाँ से नोट कर सकते हैं शब्दार्थ। उसके बाद आपको देने जा रही हूँ रिटर्न में अनुवाद, अगर कोई लाइन समझ में ना आई हो। ये कुछ बातें हैं। अविकारी शब्द, जैसे कि आप सबको पता है, वो शब्द जिनके सुबंत तिगंत में रूप नहीं बदलते, यानी कि एक समान रहते हैं। जैसे अथ है, अथ का मतलब आरंभ, इति का मतलब समाप्ति हेतु, अति का मतलब अधिक, अपि का मतलब भी। तो ये वर्ड यहाँ भी संस्कृत में प्रयोग होंगे, वो उनका रूप नहीं बदलता, चाहे आप एक वचन में कर ले, बहुवचन में कर ले, उन शब्दों के अर्थ नहीं बदलेंगे। ओके, ये आपको मैंने अनुवाद दे दिया है स्टूडेंट्स। फर्स्ट फोर पैराग्राफ का अनुवाद आपको यहाँ पे रिटर्न में मिल जाएगा, तो आप आराम से अपनी लाइंस जो भी क्लियर नहीं हुई हो यहाँ से देखकर आप प्लीज़ अपनी लाइन क्लियर करके अपनी कॉपी पर नोट कर सकते हैं। फिर ये आपको नेक्स्ट फोर का दे दिया गया है, आप आराम से देखिए नेक्स्ट फोर का। नेक्स्ट फोर का अनुवाद देखने के बाद आपके पास एक्सरसाइज का पहला क्वेश्चन पूछा गया है, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर संस्कृत में लिखिए। चक्रवत परिवर्तनते के पहिए के समान क्या घूमता है, क्या बदलता है? तो आपको पता है सुख और दुख होते हैं, तो आंसर आपको दे दिया गया है सुखानी दुखानी च। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसके पास विद्या नहीं है? तो आलसी व्यक्ति के पास, अलसस्य। उसके बाद बताया है महात्मनाम केम एकम वर्तन्ते, महात्माओं का क्या एक सा रहता है? उनका वचन भी, मन भी और कर्म भी। ठीक है, तो महात्मा नाम मन से एक, वचन से यत, कर्म नेकम वर्तन्ते। शास्त्रम कस्य किम न करोति, शास्त्र किसका क्या नहीं कर सकता, जिसके पास खुद का विवेक नहीं है, खुद का विजडम नहीं है, शास्त्र उसका कुछ नहीं करेगा। कदा विद्या धनम च धनम न भवति, कहता है किसके पास जो विद्या है, कब जो विद्या और धन है वो धन और विद्या नहीं रहता है, दूसरों के हाथ में गया हुआ, राइट। चलिए नेक्स्ट है रिक्त स्थानों की पूर्ति। उसके बाद रिक्त स्थानों की पूर्ति है, फिलिंग इन द ब्लैंक्स, ये तो आप देख के भी भर सकते हैं अपनी बुक से, लेकिन फिर भी मैंने आपको आंसर प्रोवाइड कर दिए हैं। स या तो येन जातेन याति वंशम समुन्नतम, मनस्यनेत वचस्यंत, कर्मनेत दुरात्मनाम, अतिलोभो ना कर्तव्य, अतिलोभो ना कर्तव्य लब्धम नैव परित्यजेत। ठीक है, विदेशेषु धनम विद्या व्यसनेषु धनम अति, पुस्तक पुस्तकस्था तु या विद्या पर हस्तगतम धनम। तो ये आंसर आपको प्रोवाइड कर दिए गए हैं, आप देख सकते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्ड पे आ जाइए, संस्कृत में अनुवाद करना है। ये संसार परिवर्तनशील है। इदम।
इदम संसार को जगतम परिवर्तनशीलम अस्ति। बिना विद्या के धन कहा, अविद्या से कुतो धनम। मन से, कार्य से, वाणी से महापुरुष एक रहते हैं। मनस्य एकम वचस्यंत कर्मणेकम महात्मनाम। ओके, अत्यधिक लोभ नहीं करना चाहिए, अति लोभो ना कर्तव्य। शीलता सर्वत्र ही धन है, शीलम सर्वत्र धनम अस्ति। परिवर्तनते सुखम दुखम च चक्रवत परिवर्तनते। वाक्य रचना संस्कृत में करनी है। समुन्नतम स्ववंशस्य समुन्नतम कुर्यात, अपने वंश की उन्नति करो। कुतो अविद्या से कुतो धनम। लोचनाभ्याम, लोचनाभ्याम रहित दर्प, दर्पणस्य किम करिष्यति। लब्धम, लब्धम नैव परित्यजेत। ओके, आगे आ जाइए, शब्दों की विभक्ति और वचन। <clears throat> येन, येन कौन सी विभक्ति है? यह जो भी उसका विभक्ति रूप है उस तृतीया विभक्ति है, एक वचन है। तस्य षष्ठी विभक्ति है, एक वचन है। व्यसनेषु रामेषु आप पढ़ते ही हो, सप्तमी बहुवचन है। शीलम प्रथमा विभक्ति एक वचन, शीलम शीले शीलानी। समुत्पने सप्तमी विभक्ति एक वचन। वाक्यों को बहुवचन में बदलना है। दुखम चक्रवत परिवर्तते, दुखम का हो गया दुखानी, बहुवचन है ना, दुखम दुखे दुखानी तो दुखानी हो गया, परिवर्तते की जगह परिवर्तनते आ जाएगा। निर्धनस्य समीपे, निर्धना नाम समीपे कुत्र धनानी, धनम धने धनानी, और निर्धनस्य का निर्धना नाम बहुवचन है। दर्पण किम करिष्यति, तो दर्पणा, बहुत सारे दर्पणा कानी करिष्यन्ति। विद्या विदेशे धनमस्ति, विद्या विदेशेषु धनानि सन्ति। यस्य स्वयं प्रज्ञा नास्ति तस्य शास्त्र किमपि न करोति। यस्य नहीं, येषां स्वयं प्रज्ञा न सन्ति तेषां शास्त्र किमपि न कुर्वन्ति। वाक्य प्रयोग करना है एव का, अत्र एव तिष्ठ, यहाँ ही बैठो। इदानीम, इदानीम तत्र मा गच्छ। अद्य, अद्य सोमवार अस्ति, ऐसा भी कर सकते हैं, तो सोमवासर है। अद्य त्वं कुत्र गमिष्यसि। सह, स मया सह एव गच्छत, वह मेरे साथ ही आता है, आएगा। अपि अहम अपि त्वया सह गमिष्यामि, मैं भी तुम्हारे साथ जाऊंगा। बहुविकल्पीय प्रश्न पूछे हैं। चक्रवत परिवर्तनते दुखानी सुखानी, चक्र के समान, पहिए के समान बदलते रहते हैं दुख और सुख। आगे क्या आएगा? ये स, च, च वर्ड लगा देंगे, दुख और सुख, च का मतलब और। अविद्या से कुतो धनम, धनम पे टिक करेंगे। तो ये था आपका सुवचनानि का चैप्टर, जिसमें आपको क्लियरली ट्रांसलेशन बता दी गई है सुवचनानि की, और इम्पोर्टेंस भी बताई है कि अच्छी कंपनी की, गुड कंपनी की इम्पोर्टेंस क्या होती है। तो I hope आपको ये चैप्टर वर्ड टू वर्ड और विद एक्सरसाइज समझ में आ गया होगा। अगर फिर भी कोई डाउट रह जाता है, आपको लगता है इस लाइन की एक्सप्लेनेशन मुझे समझ में नहीं आई, तो फटाफट से कमेंट बॉक्स में लिखिए। अब आपके स्टूडेंट्स बता दूं, class 8 Sanskrit Nikita बुक जो है आपकी, उसमें फर्स्ट चैप्टर वंदना हो गया, मूर्खा राजकुमारा हो गया, सत्यनिष्ठा हो गया, पठंतु संस्कृतम हो गया, अंगुलीमाल हो गया, स्त्री शिक्षा हो गया, छठे शाठ्यम समाचरेत हो गया, Suvachnani हो गया, गाव सर्व सुख प्रदा हो गया, मास परिचय हो गया, राइट। यानी कि कुल मिलाकर आपके अगर देखा जाए तो 12 चैप्टर में से 12 चैप्टर में से आपके 11 चैप्टर अपलोड हो चुके हैं, जिसमें फर्स्ट टर्म का, सॉरी 11 चैप्टर में से, नॉट 12 चैप्टर में से, 11 चैप्टर में से आपके 10 चैप्टर अपलोड हो चुके हैं। एक चैप्टर रह गया पराधीनता नाम नेछामी, वो शायद आपका फर्स्ट टर्म में निकल गया है, अब जरूरत नहीं पड़ेगी किसी को। नेक्स्ट ईयर डालेंगे आपका ये चैप्टर पराधीनता नाम नेछामी। फिलहाल आपको अगला चैप्टर मिलेगा सुभाषितानी। ओके स्टूडेंट्स, फिर भी इस पाठ में अगर कोई भी कंफ्यूजन रह गई हो तो झट से मुझे बता दीजिएगा कमेंट करके। आपको ये पाठ कैसा लगा लाइक करके वीडियो को जरूर बताइएगा, शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब का बटन दबाइए और कमेंट करना बिल्कुल मत भूलिएगा। आपके कमेंट के कारण ही आपका वीडियो आपको मिल पाता है स्टूडेंट्स। ओके, चलिए, गुड बाय एवरीवन।